ब्रिक के बाद आपका स्वागत है सांसद किशन कपूर ने पालंपूर पहुंच कर अपने राजनेतिक गुरू भाजपा के वरिष्ट नेता शांता कुमार का आशिरवाद लिया है सांसद किशन कपूर ने पालंपूर पहुंच कर अपने राजनेतिक गुरू भाजपा के वरिष्ट नेता शांता कुमार का आशिरवाद लिया यहां पर कई भाजबा नेताओं ने किशन कपूर सहित शांता कुमार को लोकसवा चुनाब में कांगडा चंबा के साथ पूरे परदेश वो देश में अपार जीत के लिए बधाई दी शांता कुमारना किशन कबूर को आशिरवात देने के बाद अपने चुनाबी राजनिती छोड़ने पर भाबुक गाना भी गाया इस मौके पर परदेश वास्थे मंत्री विपन सिंग परमार बैजनात के बिधाईक मुल्क राज प्रेमी नगर उट्टा के बिधाईक आरुन महरा पालंपूर के पूरुब बिधाईक प्रवीन शर्मा जिला भाज पैदक्ष बिने शर्मा साहित जिला के पददकारी भी मौ पहारे कम भी आईए हैं पहारे फिर भी आएएगी शर्मा जाहे अधर माली समन को तार में ही पाली सांसत किशन कपूर ने अपेक्षा से अधिक जनता का पार सहयोग देने पर कहा कि जनता ने जो साथ दिया है इसका कर्ज निभाने के लिए वे कोई कसर नहीं छोड़ेंगे किशन कपूर ने कहा कि शांता कुमार ने जो बिरासत उने सौंपी है उसे संभालना मेरा दाइतब है अपने दाइतब को निभाने के लिए वे शांता कुमार के पजचिनों पर चलते हुए बखूब भी निभाएंगे देखी मैंने पहले कहा कि मुझे तो राजनीती में लेकर शांता कुमार जी आये थी और जो इनका मार्क दर्शन हमें समय समय पर मिलता रहा हम उनी पजचिनों पर चले हैं और उसी के कारण इतनी बड़ी जीत हमें हासल हुई है तो लोगों ने हमारे उपर विश्वास परकट किया है वो विश्य में भी उनी पजचिनों पर चलेंगे और लोगों की भावनों के अंपूल उतरेंगे यह हमारा प्रयास है किशन जी चंबा में सिमेंट प्लांट तांगडा रेल और रोपे यह तीन ऐसे मुद्धे हैं जो हर बार उठते हैं शांता जी का प्रयास रहा है कि इन तिनों को सिरे चड़ाया जाए बात आगे बढ़ती भी है परन्तु पूरा नहीं हो पाए है किस तरह से आप इन मुद करेंगे और मुझे विश्वास है कि हम उसमें सापन होंगे यह मैं विश्वास देना चाहता हूं ठीक है थे करेंगे थे बहुत बहुत है